हाँ जी, लास्ट क्लास में हमने फॉर्मेट एंट्रीज कर ली थी, एक बार जरा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रही है एंट्रीज जिसमें हमने सीखा था अगर हम शेयर्स को कैश में इशू करते हैं तो क्या होता है, <clears throat> जर्नल एंट्रीज हम कैसे करते हैं। इसमें हमने लमसम और इंस्टॉलमेंट्स वाले दोनों केसेस कर लिए थे। साथ ही साथ हमने एक और केस करा था, that was default by share holders. अगर कोई शेयर होल्डर पैसा नहीं देता तो उस केस में उतना लेस करके हम पैसा रिसीव कर लेते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन हम पहले कर लेते हैं रिवीजन के लिए, उसके बाद हम आगे चलेंगे for revision. PVR limited is authorized with the capital of MTV Limited. Was is authorized with the capital of 50 lakhs. It issued 20,000 shares of rupees 100 each at 10% premium. Application 40, <clears throat> allotment 55, final call balance. Pass journal entries and show balance sheet. अब यहाँ पर मैं आपको बैलेंस शीट भी बनाना सिखाने वाला हूँ। अ शेयर होल्डर, एक और चीज थी, a share holder holding, holding 1000 shares did not pay final call, उसने फाइनल कॉल नहीं दी। ठीक है, होपफुली क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। अब इसका हम सॉल्यूशन करने जा रहे हैं, कोई भी डाउट हो तो आप ऑन द स्पॉट पूछेंगे। देखिए, फर्स्ट एंट्री किस चीज की होती है? एप्लीकेशन का पैसा आने की। तो सबसे पहले जब एप्लीकेशन का पैसा आएगा तो entry will be bank account debit to equity share application account. कितना पैसा आएगा? 20,000 शेयर्स पर एप्लीकेशन अमाउंट कितना बनता है? 40 रुपीज, दैट विल बी 8 लाख, 8 लाख आएगा। ठीक है, ये एप्लीकेशन मनी की एंट्री हो गई। Next, equity share application account debit आठ lakh to equity share capital account. आठ लाख। इसकी नरेशन क्या आ जाएगी? Being application money transferred and shares allotted. अब शेयर्स अलॉट जब हम कर देते हैं तो हम उसके बाद अलॉटमेंट का पैसा मंगवाते हैं। जब पैसा मंगवाते हैं तो equity share allotment account debit हो जाता है। हम अपने डेटर्स बढ़ा देते हैं कि भाई ये पैसा लेना है, कितना लेना है, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स पर फिफ्टी फाइव मतलब ग्यारह लाख। टू इक्विटी शेयर कैपिटल बीस हजार शेयर्स। अब कैपिटल में कितना पैसा जाएगा, यहाँ देखिए दस परसेंट प्रीमियम है, मतलब दस रुपए। इसका मतलब ये जो कॉल है ये फोर्टी फाइव प्लस टेन है, जिसमें फोर्टी फाइव कैपिटल के लिए और टेन रुपीज प्रीमियम के लिए। ये एज्यूम रहता है हमारा कि अगर कुछ क्वेश्चन में ना गिवन हो तो प्रीमियम को हम अलॉटमेंट पे मंगाएँगे। <coughs> तो नौ लाख रुपए यहाँ आ गया और बाकी दो लाख रुपए सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व में चला जाएगा। सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अकाउंट दो लाख, बीइंग अलॉटमेंट ड्यू, ठीक है, अलॉटमेंट मनी ड्यू हो गई। अब यहाँ पर ये पैसा हमें रिसीव हो जाता है, बैंक अकाउंट डेबिट इलेवन लाख, यहाँ पे कोई डिफॉल्ट नहीं है तो पूरा पैसा आ गया। To equity share allotment account. आपने कोई भी शॉर्ट फॉर्म यूज नहीं करनी, चाहे मैं करूँ या ना करूँ, आप लोग नहीं करेंगे एग्जाम्स के अंदर, इनफैक्ट प्रैक्टिस में भी आप अवॉइड करेंगे। बीइंग अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड, <clears throat> इसकी जर्नल एंट्री क्या हो जाएगी, बीइंग अलॉटमेंट, नरेशन आएगी being allotment money received. Fifth, इसके बाद equity share final call account debit. Final call कितने की रहेगी, चालीस एप्लीकेशन पचपन अलॉटमेंट, तो ये टोटल कितना हो गया नाइन्टी फाइव, तो मतलब पंद्रह रुपए हमारी फाइनल कॉल है। तो इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट, तो ये कितना आ जाएगा <coughs> बीस हजार इंटू पंद्रह, तीन लाख। <coughs> Six, bank account debit to equity share final call, अकाउंट। तो तीन लाख में से एक बंदा जिसके पास हज़ार शेयर है, हज़ार वाले था ना, वो डिफॉल्टर निकला। हाँ हज़ार शेयर वाला। तो हज़ार इंटू पंद्रह कितना होता है? पंद्रह हज़ार रुपए रिसीव नहीं हुए। तो फिफ्टीन थाउज़ेंड लेस कर देते हैं, two lakh eighty five thousand receive हो गया। यह हमारी जनरल एंट्री खत्म हो गई, being first final call amount received. ठीक है, आई होप यहाँ तक आपको क्लियर होगा, कोई डाउट है तो आप पूछ लो। तो अब ये देखिए, ये हमारी है बैलेंस शीट, ये बैलेंस शीट का फॉर्मेट है। ठीक है, बैलेंस शीट एज ऑन जो भी डेट डालेंगे हम। तो अभी हम एक पूरी बैलेंस शीट नहीं बना रहे, इसको हम बोलते हैं एक्सट्रैक्ट ऑफ़ बैलेंस शीट। ये बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट है। पर्टिकुलर्स, यहाँ आ जाएगा नोट नंबर। कोई भी बैलेंस शीट में फिगर जाती है वो डायरेक्ट नहीं डालते, वो उनके नोट से होकर निकलती है। करंट ईयर की फिगर्स है, ये प्रीवियस ईयर की फिगर्स। <clears throat> तो बैलेंस शीट के अंदर अब हमारे पास क्या क्या चीजें आने वाली हैं। फिलहाल मैं सिर्फ शेयर कैपिटल की बात करूँगा, और अगर आप देखें तो सिर्फ शेयर कैपिटल और बैंक और एक एसपीआर, तीन चीजें ही बैलेंस शीट में आएँगी। बाकी इक्विटी शेयर एप्लीकेशन अकाउंट खत्म हो जाएगा, अलॉटमेंट अकाउंट खत्म हो जाएगा और फाइनल कॉल अकाउंट भी थोड़ा सा अमाउंट रह जाएगा, बाकी खत्म हो जाएगा। तो देखिए इक्विटी एंड लायबिलिटीज, जो भी हमने शेयर इशू करे हैं उसको हम कैसे दिखाएँ बैलेंस शीट के अंदर, बहुत अच्छे से समझना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। इक्विटी एंड लायबिलिटीज हेड के अंदर फर्स्ट हेडिंग जो होती है that is share holders funds. Share holders funds, share holder का पैसा जो हमारे कंपनी के अंदर लगा हुआ है। ठीक है, ये पीवीआर लिमिटेड कंपनी का नाम है। अब यहाँ पे आ जाएगा शेयर कैपिटल, और शेयर कैपिटल के लिए बनाएँगे हम नोट नंबर वन। ठीक है, क्योंकि शेयर कैपिटल का नोट बनाने का एक पर्टिकुलर फॉर्मेट है, पर्टिकुलर तरीका है, उसी के अकॉर्डिंगली हम बनाएँगे। शेयर कैपिटल, ठीक है, यहाँ पर्टिकुलर्स, अमाउंट। अब यहाँ पर देखो सबसे पहले ऑथोराइज कैपिटल कितनी है, इंफॉर्मेटरी पार्ट आता है यहाँ पे। ठीक है, ऑथोराइज कैपिटल कितनी है, तो यहाँ लिखेंगे हम फिफ्टी थाउजेंड शेयर्स, पचास लाख हमारी ऑथोराइज कैपिटल है, मतलब हम पचास लाख तक के शेयर इशू कर सकते हैं ऑफ रुपीज हंड्रेड ईच, तो ये हो गया पचास लाख।
Second second is issued capital कितनी है? इश्यूड कैपिटल यहाँ पर आ गई twenty thousand shares of rupees hundred each जो हमने कैपिटल इशू कर दी, ठीक है? ये दो चीज़ें आपने लिखनी है यहाँ पर कि पचास लाख में से हम बीस लाख की कैपिटल को इशू कर चुके हैं, तीस लाख की अभी नहीं करी, ठीक है? इसके बाद हम हेडिंग डालते हैं सब्सक्राइब्ड जो शेयर लोगों ने ले लिए and fully paid up capital ठीक है? इसका मतलब क्या है? लोगों ने कितने शेयर्स में पूरा पैसा दे दिया है? तो ऐसे कितने शेयर है? हज़ार शेयर को छोड़ दिया जाए तो उन्नीस हज़ार शेयर्स पर पूरा पैसा आ गया ऑफ़ रुपीज़ हंड्रेड ईच पूरे पैसे का मतलब क्या है? पूरा सौ रुपए। अगर आपने कुछ पैसा नहीं मंगाया तो वो इस हेडिंग के अंदर नहीं आएगा। फुली पेड का मतलब होता है हमने इनसे कोई पैसा नहीं लेना। ठीक है? Subscribed and partially paid up या पार्टली पेड अप कैपिटल ठीक है? तो यहाँ पर कितने शेयर्स आएँगे? आएँगे thousand shares of rupees hundred each जिन पे पूरा पैसा नहीं आया। अब सबसे पहले हम ये लिखते हैं कि यहाँ पे कितना पैसा हमने मंगवा लिया था तो हंड्रेड हम मंगवा चुके हैं पूरा। तो यहाँ लिख दिया एक लाख रुपए हम मंगवा चुके थे और जो पैसा नहीं आया उसको हम बोलते हैं कॉल्स इन एरियर्स ठीक है? कॉल्स इन एरियर्स के नीचे आप लिख सकते हैं फाइनल कॉल फाइनल कॉल कितनी नहीं आई? पंद्रह हज़ार रुपए की फाइनल कॉल नहीं आई। तो कितना पैसा ये दे चुका है? एट्टी फाइव थाउज़ेंड तो हमारे पास जो कैपिटल आ चुकी है that is nineteen lakh eighty five thousand right तो ये nineteen lakh eighty five thousand हमारे यहाँ पर करंट ईयर की फिगर्स में आ जाएँगी कैपिटल में। ठीक है? अब next is note number two note number two किस चीज़ का बनेगा? इसका बी पार्ट जो होता है, ये फिक्स है, याद रहे, इसको आप ऊपर नीचे नहीं कर सकते। Reserves and surplus security premium reserve को भी हमें दिखाना है। तो रिजर्व्स एंड सरप्लस का नोट बनेगा। वैसे तो रिजर्व्स एंड सरप्लस एक ही है, लेकिन नोट बनाना ज़रूरी है। रिजर्व्स एंड सरप्लस का आप सिमिलरली इसी फॉर्मेट में नोट बनाएँगे और वहाँ क्या लिखेंगे? एसपीआर कितना है SPR ten rupees on twenty thousand share दो लाख। तो दो लाख एसपीआर यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है जी? जब बैलेंस शीट का आप टोटल करेंगे, और भी बहुत सारी चीज़ें आएँगी, ठीक है? अभी मैं सिर्फ़ रेलिवेंट चीज़ों की बात करी है तो ये टोटल आ गया इक्कीस लाख पचासी हज़ार, ठीक है? और सिमिलरली दूसरी साइड होती है एसेट साइड जब आप एसेट साइड पे जाएँगे तो वहाँ पर बैंक में भी कितना पैसा आ रहा होगा? Twenty one lakh eighty five thousand तो दोनों साइड इक्वल हो जाती है। इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो। आज मैं आपको जो टॉपिक कराने जा रहा हूँ that is preparation of balance sheet बैलेंस शीट हम कैसे बनाएं, मतलब जर्नल एंट्रीज, फिर लेजर, फिर ट्रायल बैलेंस, फिर बनती है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, है ना। मैं आपको सीधा बिना जर्नल एंट्री करे सिर्फ कुछ कैलकुलेशंस करके बैलेंस शीट बनाना सिखाने वाला हूं, जिससे आप शेयर कैपिटल की बैलेंस शीट ऐसे बना लेंगे, ऐसे देखो। तो आज हम तीन चार क्वेश्चन करेंगे बैलेंस शीट पर बेस्ड। एक छोटा सा question, ABC limited is authorized या is registered with the capital of with a capital of 40 lakhs. It issued, it issued 20,000 shares of rupees 50 each at 20% premium. A shareholder holding 1000 shares could not pay allotment and final call of rupees 15 and rupees 20 respectively. Another shareholder holding 500 shares could not pay final call. Prepare balance sheet. हमने बैलेंस शीट बनानी है। तो क्वेश्चन ने आपसे सीधा बैलेंस शीट पूछ ली, अब क्या करोगे? डरना तो मना है ना। आपको के पहले जर्नल करेंगे फिर बैलेंस शीट बनाएंगे, ऐसा नहीं होगा। आपको सिर्फ बैलेंस शीट पूछी तो बैलेंस शीट बनानी है। तो इसको हम थोड़ा इजी कर लेंगे। कैसे? ये देखो, बहुत इजी है ये, ऐसा क्वेश्चन तो बहुत सबसे ज्यादा इजी है।
सॉल्यूशन पहले आप थोड़ी सी वर्किंग्स कर लें अपने दिमाग में या फिर रफ पे। टोटल कितने शेयर्स हैं? बीस हज़ार शेयर्स। इनकी कैटेगरीज बना दो। तीन। पहली कैटेगरी या ऐसा करो दो कैटेगरी बना दो। पहली कैटेगरी फुली पेड, दूसरी कैटेगरी नॉट फुली पेड, जो फुली पेड नहीं है। ठीक है? फुली पेड में, अब नॉट फुली पेड में हमारे पास दो कैटेगरीज हैं, एक हज़ार शेयर्स और एक पाँच सौ शेयर्स। और फुली पेड में कितने हो गए? फुली पेड में हो गए अट्ठारह हज़ार पाँच सौ शेयर्स, टोटल बीस हज़ार हो गए ना। तो ये तो फुली पेड है, तो इसका मतलब ये फिफ्टी ईच, तो कितना हो गया? फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी टू, फाइव वन ज़ा फाइव और four, nine lakh twenty five thousand. ये नौ लाख पच्चीस हजार आया, प्लस प्रीमियम और आया एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पर प्रीमियम और आया, कितना आया प्रीमियम? ट्वेंटी परसेंट, दस रुपए, one lakh eighty five thousand, ये प्रीमियम आ गया। दिस इज प्रीमियम. ठीक है, अब इस हजार शेयर की बात करते हैं, इस पर कितना पैसा आया? टोटल हमने कॉल कितना करा? पचास, ठीक है, फिफ्टी फाइव ही कर देते हैं, फिफ्टी फाइव मंगा लिया, तो मतलब टोटल हमने पचपन हजार इससे मंगवाया, तो पचपन हजार। अब इसमें दिक्कत क्या आती है, इसमें प्रीमियम को हमने अलग करना होता है, तो ऐसा करते हैं पचास और पांच अलग करते हैं, पचास एक मंगाया और पांच एक मंगाया, तो फिफ्टी थाउजेंड और फाइव थाउजेंड। ठीक है, अब इसने क्या पे नहीं करा, इसने अलॉटमेंट पे नहीं करी। अलॉटमेंट कितनी बनती है? हजार शेयर्स पर कितना लिखा हुआ है? पंद्रह रुपए अलॉटमेंट है। एक मिनट, ये दस है, दस हजार। ठीक है, थोड़ा सा इस करते हैं वेट में रब कर अच्छे से। हाँ जी, तो अब ऐसा करो, यहाँ पर आवाज आ रही है आपको मेरी? इनका टोटल ही कर दो, पंद्रह सौ शेयर्स, इनसे हमने टोटल कितने पैसा मंगाया? फिफ्टी फाइव रुपीज टोटल कर रहे हैं, ठीक है, सीधा। तो fifteen hundred into fifty five, that is eighty two thousand and five hundred. अब इसमें क्या क्या इन्होंने नहीं दिया? अलॉटमेंट कितने शेयर्स पे नहीं आई? अलॉटमेंट हजार शेयर्स पे अलॉटमेंट नहीं आई, फिफ्टीन रुपीज, तो ये हो गया पंद्रह हजार। ठीक है, और फाइनल कॉल कितने शेयर्स पे नहीं आई? फाइनल कॉल हजार प्लस पांच सौ, हजार ये वाले हैं और पांच सौ ये वाले शेयर्स हैं, तो पंद्रह सौ शेयर्स पे फाइनल कॉल नहीं आई, दैट इज ट्वेंटी रुपीज, बीस रुपए की फाइनल कॉल है। तीस हजार ये नहीं आए, तो हमारे पास टोटल कितना पैसा आ गया? टोटल आ गया eighty two five hundred minus forty five thousand. Total पैसा जो हमारे पास आया that is thirty seven thousand five hundred. ठीक है, तो हमारी पेड अप कैपिटल कितनी हो गई? One lakh, sorry, paid up capital कितनी हो गई? नौ लाख पच्चीस हजार, नौ लाख पच्चीस हजार ये फुली पेड अप कैपिटल और thirty seven thousand five hundred ये पार्टली पेड अप कैपिटल। अब इसको हमने बैलेंस शीट में दिखाना है, दिखाएँ कैसे? अब जब आप नोट्स टू अकाउंट्स बनाओगे उसके अंदर शेयर कैपिटल दिखाओगे तो शेयर कैपिटल के अंदर सबसे पहले क्या आएगा? ऑथोराइज कैपिटल। ऑथोराइज कैपिटल कितनी दिखाओगे? हमारी ऑथोराइज कैपिटल कितनी थी? रजिस्टर्ड कितने से कराई थी? फोर्टी लाख रुपीस से। कितने से? चालीस लाख रुपए। तो हम यहाँ बताएँगे भी चालीस लाख हमारी ऑथोराइज कैपिटल है। देन हमने इशू कितनी करी कैपिटल? जितने शेयर हमने इशू कर दिए, कितनी कैपिटल इशू करी? बीस हजार, बीस हजार इंटू फिफ्टी, दस लाख रुपए के हमने शेयर इशू कर दिए, that is issued capital. Next, next आता है fully paid up capital. Fully paid capital क्या कौन सी है? अट्ठारह हजार पांच सौ शेयर पे पूरा पैसा आ गया, तो nine lakh twenty five thousand is our fully paid up capital. And partly paid में क्या आ जाएगा? पार्टली पेड कैपिटल में क्या आएगा? देखिए हमने पैसा कितना मंगवाया था? एटी टू फाइव हंड्रेड। अगर आप अलग भी करना चाहते हैं तो अलग भी कर सकते हैं, इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। पंद्रह सौ शेयर्स फिफ्टी रुपीज का एक शेयर, प्रीमियम अलग कर देते हैं क्योंकि हम कैपिटल की बात कर रहे हैं। सेवेंटी फाइव थाउजेंड मंगाया, लेकिन फिर अलॉटमेंट, अलॉटमेंट जो आप लोगे वो पंद्रह रुपए नहीं ले सकते, फिर आप पांच रुपए लोगे। क्यों? क्योंकि दस प्रीमियम है, तो पांच हजार आप यहाँ लेस करोगे और फाइनल कॉल, फाइनल कॉल वही रहेगी। Final call fifteen hundred shares into twenty, thirty thousand. तो आंसर दोनों में सेम ही आने वाला है, सेम आएगा ना? हाँ आएगा तो सेम ही। एक मिनट, ये सिक्सटी था, ये सिक्सटी था यहाँ पर, दिस वाज नाइन्टी थाउजेंड। ठीक है, साठ रुपए हमने कॉल करे ना, तो ये आ जाएगा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव आएगा। एक मिनट रुको, रिपीट करूं कैलकुलेशन। पंद्रह सौ शेयर पे फिफ्टी रुपीज हम मंगवा चुके हैं, दैट इज सेवेंटी फाइव थाउजेंड हमने कैपिटल कॉल करी है। इसमें इसने अलॉटमेंट पे नहीं करी। अब अलॉटमेंट क्या है? दैट इज फिफ्टीन। फिफ्टीन को जब हम ब्रेक करेंगे तो उसमें पांच रुपए कैपिटल है और दस रुपए प्रीमियम है।
तो हमने कैपिटल में से कैपिटल का अमाउंट लेस करेंगे पंद्रह सौ शेयर पे पाँच रुपए that is seventy five hundred rupees जो है कैपिटल का नहीं दिया इसने सॉरी हज़ार शेयर्स पे। हज़ार शेयर्स पे पाँच रुपए, पाँच हज़ार रुपए ये नहीं आया। और फाइनल कॉल फाइनल कॉल होती है पंद्रह सौ शेयर्स पर बीस रुपए, तीस हज़ार रुपए ये नहीं आए। तो टोटल कितना पैसा हमें मिल चुका है, जो पेड है दैट इज़ फोर्टी थाउज़ेंड तो चालीस हज़ार पार्टली पेड और नौ पच्चीस फुली पेड में जाएगा, पार्टली पेड में जाएगा चालीस हज़ार। और यहाँ हम कैसे दिखाएँगे, ऐसे दिखाएँगे। पंद्रह सौ शेयर्स हैं जी, पंद्रह सौ शेयर्स पे हमने पचास रुपए मंगाए, पिचहत्तर हज़ार रुपए मंगवाए, जिसमें से कॉल्स इन एरियर्स उन लोगों ने कुछ पैसा नहीं दिया। क्या क्या नहीं दिया? अलॉटमेंट नहीं दी, अलॉटमेंट हज़ार शेयर पे पाँच रुपए नहीं आई, पाँच हज़ार, ठीक है। और फाइनल कॉल पंद्रह सौ शेयर्स पे, फाइनल कॉल पंद्रह सौ शेयर्स पे बीस रुपए नहीं आई, दैट इज थर्टी थाउज़ेंड. तो हमारे पास यहाँ पे फोर्टी थाउज़ेंड रुपीज जो है आए हुए हैं, जो हमने यहाँ पे लिख दिए, ये रहे। तो टोटल हमारी पेड अप कैपिटल हो गई नौ लाख पैंसठ हजार, ठीक है। कोई डाउट है? हो भी सकता है क्योंकि हमने दो दो तीन तीन बार रिवीजन करी कैलकुलेशन की, तो कुछ है तो पूछ लो।